ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो सिंह यानी कि लियो के लिए अत्यंत विशेष है, क्योंकि ये वीडियो है आने वाले सप्ताह यानी कि 2 से 8 सितंबर 2024 के साप्ताहिक राशिफल के बारे में। कैसा रहेगा आने वाला सप्ताह सिंह के लिए? जो मेरा साप्ताहिक राशिफल होता है वो प्रमुखतः चंद्रमा की गति पर आधारित होता है। चंद्रमा की गति पर आधारित एवं निर्धारित होता है। किस प्रकार चंद्रमा इस पूरे हफ्ते राशि बदलेंगे। चंद्रमा बहुत तेज़ भागते हैं, सवा दो से ढाई दिन में राशि बदल लेते हैं। स्वाभाविक है कि पूरा हफ्ता जो 7 दिन का होता है उसमें वो कई बार राशि बदलेंगे, कई बार ग्रहों के संपर्क में आएंगे, दृष्टि योग संबंध बनाएंगे, तो इसका प्रभाव पड़ता है जीवन पर। चंद्रमा मन के कारक है, उनकी विशेषता यह है कि जिस भाव में जाते हैं उसको एक्टिवेट कर देते हैं। इसीलिए डे टू डे एक्टिविटी पर चंद्रमा का प्रभाव बहुत ज़्यादा रहता है। और आने वाला सप्ताह किस प्रकार से आपको ज्योतिष के माध्यम से अपने जीवन को गाइड करना है, प्लान करना है, उसके लिए साप्ताहिक राशिफल की विशेषता अत्यंत होती है। यदि आपकी लग्न राशि या चंद्र राशि सिंह है, दोनों ही गाइडेंस के लिए इस राशिफल को देख सकते हैं। आ, वीडियो के अंत में कुछ विशेष उपाय भी बताऊंगा जिसके करने से अवश्य सफलता प्राप्त होगी। शुरू करते हैं। सर्वप्रथम चंद्रमा 2 तारीख को ऑलरेडी आपके लग्न भाव में ही होंगे, यानी कि सिंह में, और 4 सितंबर सुबह के 10 तक यहीं पे उनका प्रवास रहेगा। चंद्रमा का लग्न भाव में आना वैसे तो अच्छा ही होता है। चंद्रमा लग्न में कहीं कहीं ना कहीं पूरे महीने में एक बार आते हैं, तो वो टाइम होता है जब आपको आने वाले महीने को प्लान आउट करना चाहिए। जैसे अब अगर बात करें तो चंद्रमा करीबन अभी 2 सितंबर चल रहा है या स्टार्ट होगा, तो अब या तो सितंबर के अंत में या अक्टूबर के स्टार्ट में आएंगे आपके लग्न भाव में। तो ये पूरा टाइम होता है जहाँ पे आपको अपने पूरे आने वाले महीने को प्लान आउट करना है। कुछ नई चीज़ों की शुरुआत होती है, एक थॉट प्रोसेस बदलता है। हम महीनों की बात करते हैं ना कि आ, हमारा जो इंग्लिश के महीने हैं उस प्रकार से हिंदू जो आ, हमारे कैलेंडर्स है उसमें चंद्रमा के आधार के आधार पर महीने बने हुए हैं। तो यहाँ पर मैं वो बात नहीं कर रहा कि वो महीना है, लेकिन एक प्रकार से जब चंद्रमा लग्न में आते हैं वो भी आपका एक जो एक महीने का ऑलमोस्ट पीरियड हो जाता है, बहुत विशेष हो जाता है। तो यहाँ पर अपने आने वाले महीने को प्लान आउट करने के लिए बहुत अच्छा समय है। चंद्रमा सूर्य के साथ बैठे हैं, सूर्य लग्नेश हैं, चंद्रमा 12वें घर के स्वामी हैं। जो लोग विदेश संबंधित कुछ कार्य करना चाहते थे, बहुत अच्छा समय है। आप विदेश जाना चाह रहे थे, विदेश में या विदेश के लिए वीज़ा अप्लाई करना चाह रहे थे, इन सारी ही चीज़ों के लिए अच्छा समय है।
बुरा क्या है कि ये अमावस्या दोष हो गया और चंद्रमा बारहवें घर के स्वामी हैं, तो जिन लोगों को कोई मानसिक विकार है उनके लिए थोड़ा सा मानसिक रूप से कष्टकारी समय जाएगा। जिनको ऑलरेडी कोई हेल्थ इशू चल रहा था उनके लिए भी थोड़ा कष्टकारी हो सकता है। और शनि की दृष्टि के कारण विषदोष भी बन गया, तो थोड़ी सी उदासीनता रहेगी। ऐसा नहीं कि कुछ बहुत बुरा ही हो जाएगा, लेकिन छोटी छोटी चीज़ें उदास कर जाएंगी या कभी कभी विदाउट एनी पर्टिकुलर रीज़न भी आप थोड़ा सा उदास फील करेंगे। तो हफ्ते के शुरुआती भाग में जिस चीज़ पर आपको सबसे ज़्यादा ध्यान देना है वो है अपनी मानसिक सेहत। उदास नहीं रहना, अपने कार्यों को पूर्ण कीजिएगा, प्लान कीजिएगा। चंद्रमा और सूर्य साथ में बैठते हैं तो अमावस्या दोष तो बनाते ही हैं, लेकिन नहीं भूलना चाहिए कि अगर हम नवग्रहों की बात करें तो ग्रहों के राजा हैं और ये ग्रहों की रानी हम उनको कहते हैं चंद्रमा को, तो इनका योग भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसलिए अमावस के जो दिन होता है ना, वो कई बड़े बड़े अनुष्ठानों के लिए होता है। अमावस के दिन लक्ष्मी माता की पूजा होती है, अमावस के दिन कई तांत्रिक अनुष्ठान होते हैं। तो ऐसा नहीं कि अमावस नेगेटिव ही है, हाँ संवेदनशीलता बढ़ती है। तो अपने जीवन को या अपने जीवन में कुछ चेंजेस लाने के लिए अमावस का दोष आपको या अमावस का योग आपको हेल्प भी कर सकता है। लेकिन ऑब्वियसली जिनकी अपनी कुंडली में चंद्रमा पीड़ित है और कोई मानसिक विकार है उनको, उनके लिए थोड़ा संवेदनशील अवश्य ये समय रहेगा। बारहवें घर के स्वामी लग्न में है चंद्रमा, यानी कि हफ्ते के शुरुआत में कोई बड़ा खर्चा भी आपका हो सकता है। नवांश कुंडली कह रही है कि <clears throat> एक सकारात्मकता और एक नई सोच जागृत होगी। दशमांश कुंडली कह रही है कि कार्य क्षेत्र में कुछ नया सीखने का अवसर मिलेगा, बिजनेस बहुत तेज गति से लाभ होंगे। लव लाइफ मॉरली करेक्ट रहने की कोशिश मत कीजिएगा, गलतियां मत निकालिएगा अपने पार्टनर की, बहुत गड़बड़ हो जाएगी। वैवाहिक जीवन आत्ममंथन का समय है, साथ में बैठकर विचार करने का समय है। स्टूडेंट्स अत्यंत शुभ समय, कोई एग्जाम है, कुछ कार्य अटक रहे हैं, सब कुछ यहाँ पर पूर्ण होगा। सेहत की जहाँ तक बात है, आपको नेत्र विकार, हड्डियों के रोग और स्लीप डिसऑर्डर तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका अष्टम बलि है। अचानक से कोई अच्छी न्यूज़ हफ्ते के शुरुआती भाग में आती हुई दिख रही है। चार चार सितंबर सुबह के दस बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके आ, दूसरे भाव में, यानी कि कन्या में, और इसी दिन बुध का भी गोचर हो जाएगा, वो आपके लग्न भाव में आ जाएंगे। सुबह दस बजे चार सितंबर से छः सितंबर ग्यारह बजे रात के, जहाँ तक चंद्रमा का प्रवास दूसरे भाव में ही रहेगा। चंद्रमा का दूसरे घर में आना अच्छा ही माना जाता है। यहाँ पर चंद्रमा और शुक्र की युति है, अपने आप में ये एक लक्ष्मी योग ही बन जाता है, क्योंकि शुक्र लक्ष्मी है और अगर हम चंद्रमा की बात करें तो चंद्रमा शुक्र की ही राशि में उच्च के होते हैं, तो इसलिए चंद्रमा और शुक्र का जो योग है वो बहुत अच्छा माना जाता है। चंद्रमा वृषभ में उच्च के होते हैं जो शुक्र की राशि है।
केतु के साथ यानी कि कोई रुका हुआ पैसा, कोई अटका हुआ पैसा भी आपका वापस आ सकता है। अब यहाँ पर दूसरा भाव बहुत एक्टिव है, चंद्रमा शुक्र और केतु हैं, मंगल की दृष्टि है जो आपके योग कारक हैं और आपके भाग्येश हैं और आपके चतुर्थेश हैं, और गुरु की दृष्टि भी है यानी कि खुद जो अष्टमेश हैं और आपके पंचमेश हैं। धन प्राप्ति के लिए अत्यंत शुभ समय है। हफ्ते के मध्य भाग में बहुत बड़े धन की प्राप्ति आपको होती हुई दिख रही है। ये पनफरा स्थान एक्टिवेट हो रहे हैं। पनफरा स्थान होते हैं दो, पाँच, आठ, ग्यारह। अगर ये कभी भी भाव एक्टिवेट होते हैं तो बहुत तेज गति से बड़े धन की प्राप्ति होती है। यहाँ पे सारे एक्टिवेट कैसे हो रहे हैं? दूसरे भाव में सारे ग्रह बैठे हैं। पंचमेश गुरु देख रहे हैं, अष्टमेश गुरु देख रहे हैं, ग्यारहवें में बैठे मंगल देख रहे हैं। तो ये पनफरा योग बन गया जो अत्यंत विशेष धन प्राप्ति की तरफ दिखाता है। थोड़ा सा ध्यान किस पे देना है? कार्य क्षेत्र पे। अर्थ त्रिकोण है, वाणी की चपलता पर ध्यान दीजिएगा, वाणी की चंचलता पर ध्यान दे दीजिएगा। अगर कम्युनिकेशन बेस्ड कार्य है बहुत केयरफुल रहेगा, थोड़ा सा फोकस आपका कार्य क्षेत्र में हट सकता है। और ओवरऑल भी जीवन में, क्योंकि वाणी का भाव है, इतने सारे ग्रहों का प्रभाव है, वाणी पर पर्सनल लाइफ में भी आपको कंट्रोल देना पड़ेगा, अन्यथा इसका थोड़ा बुरा प्रभाव हो सकता है। अगर कहीं पे पैसा लगाने की सोच रहे हैं तो हफ्ते के इस भाग में थोड़ा सा अवॉइड कीजिएगा। नवांश कुंडली बता रही है कि यहाँ पर किसी पर ट्रस्ट मत कीजिएगा, पैसा उधार मत दीजिएगा। दशमांश कुंडली, कार्य क्षेत्र में मेहनत बहुत करेंगे, फल थोड़ा कम मिलेगा, रिकॉग्निशन बहुत नहीं मिलेगी। बिजनेस की जहाँ तक बात है, यहाँ पे कुछ नया करने का अवसर, अपने आप को एक्सपेंड करने का अवसर मिलेगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, वाणी पर बहुत कंट्रोल, वरना बहुत झगड़े हो सकते हैं। वैवाहिक जीवन सौम्यता रखिएगा व्यवहार में, और अपने अपने पार्टनर की एक्सपेक्टेशन जानने की कोशिश कीजिएगा। हम एक्सपेक्टेशंस बहुत रखते हैं, लेकिन सामने वाले व्यक्ति की एक्सपेक्टेशन कभी-कभी नहीं समझ पाते या समझने की कोशिश भी नहीं करते। तो अपने लाइफ पार्टनर के एक्सपेक्टेशन को समझने की कोशिश करेंगे तो बहुत अच्छा है। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, ठीक है, लेकिन मन बहुत चंचल रहेगा, ध्यान भंग होगा। आ, सेहत के अनुसार आँखों के, दांतों के रोग, इन्फेक्शंस और हार्मोनल डिसऑर्डर्स तंग कर सकते हैं। सर्वाष्टक में आपका बारहवां घर बली है, खर्चे थोड़े से अभी भी आपके बढ़ेंगे, लेकिन विदेश संबंधित कुछ कार्य करते हैं तो लाभ होगा। 6 सितंबर रात के 11 चंद्रमा आ जाएंगे तीसरे घर में और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। ये अत्यंत शुभ योग है आपका, क्योंकि यहाँ पर चंद्रमा तीसरे घर में आ रहे हैं, जो अपने आप में बहुत अच्छा स्थान है चंद्रमा का। और ये शुक्र की राशि है। मैंने अभी कहा कि शुक्र की एक राशि में चंद्रमा उच्च के होते हैं वृषभ में, और जो दूसरी राशि है शुक्र की, यानी कि शुक्र तुला, इसमें भी चंद्रमा बहुत अच्छा प्रभाव देते हैं। कई कई ऐसे सूत्र हैं जो कहते हैं चंद्रमा का गोचर शुक्र की राशियों में ही धनकारक बन जाता है। तो तीसरा भाव है, यानी कि अटके हुए कार्य स्पेशली धन से संबंधित पूरे होंगे, यात्राओं के आपके योग बन रहे हैं और जीवन में एक नया कुछ शुरुआत करना चाह रहे थे, कुछ इनिशिएट करना चाह रहे थे, कोई बड़ा कदम उठाना चाह रहे थे, उन सारी चीज़ों के लिए जो योग है आपका, ये बहुत अच्छा रिजल्ट देगा। एकमात्र नेगेटिव चीज़ यहाँ पे ये है कि गुरु से हो गए छठे भाव में और ये बन गया शकट योग। जब भी गुरु से छठे या आठवें में चंद्रमा होते हैं तो इसको शकट योग कहते हैं। शकट योग यानी कि जो बैलगाड़ी होती है उसको शकट कहते हैं। तो कभी-कभी इसमें क्या होता है ना, कार्य डिले होना शुरू हो जाता है। जैसे बैलगाड़ी धीरे-धीरे चलती है, वैसे ही यहाँ पे जीवन थोड़ा सा धीरे-धीरे चलता है। तो अपने कार्यों को प्री प्लान रखिएगा, अन्यथा तो समय आपका अच्छा है। आ, कुछ नया सीखना चाह रहे हैं उसके लिए भी समय बहुत अच्छा है। नवांश कुंडली कह रही है गुस्से पर नियंत्रण, बॉडी लैंग्वेज पर नियंत्रण, उत्साह पर नियंत्रण। दशमांश कुंडली कार्य क्षेत्र में बहुत कुछ नया सीख सकते हैं। एक नया अपने आप को कोई ऐसी नई स्किल सिखाकर अपने आप को आगे बढ़ाने का मौका बहुत है। बिजनेस की जहाँ तक बात है, यहाँ पे भी कहूँगा रिसर्च एंड डेवलपमेंट का टाइम है। लव लाइफ, थोड़ा सा दूर रहिएगा पार्टनर से, ज़्यादा टाइम मत बिताइएगा, बहस होने की संभावना बहुत है। वैवाहिक जीवन, यहाँ पे अचानक से उथल पुथल मच सकते हैं। सब ठीक चल रहा होगा, अचानक से कुछ ऐसा हो जाएगा, कोई कहा सुनी हो जाएगी जिसका बहुत देर तक और दूर तक प्रभाव आ सकता है। शांत रहिएगा। स्टूडेंट्स, अत्यंत शुभ समय, अत्यंत शुभ। हफ्ते का अंतिम भाग आपके लिए बहुत अच्छा है, इसका लाभ उठाइएगा। एग्जाम हो, कुछ कार्य अटक रहे हो, रुकावटें आ रही हो, हर चीज़ प्राप्त होगी। जहाँ तक सेहत की बात है, गले के रोग तंग करेंगे, जॉइंट्स में पेन हो सकता है और इसके साथ ही हार्मोनल डिसऑर्डर अभी भी तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका अष्टम बलि है। अचानक से एक नई सोच आएगी जो आपको आगे लेकर जाएगी। उपाय के स्वरूप में एक पात्र में जल लेकर उसमें कुछ अक्षत डालकर ये जल को सूर्य देवता को अर्पण करना है। जब अर्पण कर रहे होंगे तो ओम भास्कराय नमः मंत्र का आपको जाप करना है। आशा करता हूँ कि वीडियो काम आएगा। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।